यह दोस्तों फुल खतरनाक सिर यहां पर रइस्बरी पाई का भाई न्यू वर्जन यहां पर रिलीज आउट हो गया है finally, काफी लमबे टाइम बाई दो दिन पहले यहां पर रइस्बरी पाई का वाई वर्जन यहां पर गलोबली आप बोल सकते हो आउट हो चुक है हमने पास्ट में ही बहुत सरे गरें, और इंच पाई यह सब, अब देख सकते हो, अब प्राइजिंग इनकी बहुत कम रहती है, जिस प्राइज में यह लोग अफेलेबल हो जाते हैं, एक डीसेंट PC ठीक है, उसके बराबर की परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगी, साथ ही आपको सारा कुछ होगा, A to Z, RAM भी आपको मिल जाएगी, साथ ही साथ SSD, NVMe SSD आपको लगाने का slot मिल जाएगा, आपको प्रोसेसर सब कुछ मिल जाएगा, USB से लेके HDMI, LAN, WAN, सब कुछ, और यह सब एक single board पे, साथ से मजे की चीज क्या हो जाती है, असान, easy, कि आप इसको कहीं प्राइजिंग क्या रह सकती है, और हाँ सबसे मजे की चीज, ऐसे part इंडिया में कैसे खरीज सकते हैं, वैसे pricing में ज्यादा बड़ा factor नहीं आएगा, क्योंकि अगर आप बाहर से भी import कराते हो, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ क्या कुछ नया इनकी website पे भी change हो गया, क कुछ नया दिखता है, let's see, के लिए दोस्तों आई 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 आए आपके साथ या स्टार्ट कराजा, आप क्या है, सबसे पहले नियम कानून वो देखते हैं, तो यहाँ पर मैं चलता हूँ अपने system पे और browser open कर लेता हूँ, देखो हम लोग raspberry pi पहले भी try कर ही चुके है, आ यह आगया 5 version, मैंने जैसा बताया था, तो इसको जब मैं open करता हूँ यहाँ पे, तो अब यह पूरी तरीके से change हो गया, इनोंने performance में भी up कर बहुत सारी चीज़ है, तो सबसे बहले तो यहाँ देखो 2-3% तो performance speed up कर दिया, प्रोसेसर में basically काम किया गया, और October से यह मिलना आप जुलना चालू हो जाएगा, यह ज्यादा कुछ नहीं है, इनकी website पर आपको ऐसा कुछ सच नहीं मिलेगा, एक video इनोंने टाल रखी है, और उसके अलावा थोड़ी बहुत instruction और चीजों के बारे में है, यह कुछ यह equipment, यह सब चीज़ लेने में मज़ा बढ़ा आ तो इनोंने रिसेलर मतलब बोल सकते हो हर्ड कंट्री में अपने बिठा रखे, अब यहाँ पे आप नीचे आओगे न, तो यही पे आपको सारे दिख जाएंगे, आप सर्च बाइ रीजन करना और यहाँ पे आपको कंट्री वाइज आने लग जाएंगे, तो हमें अपना यहाँ पे तो थोड़ा सा नीचे करता हूँ, अब यह कुछ है प्रोवाइडर्स जो अभी राइट नो यह प्रोवाइट कर रहे हैं, अब इनके पास भी रैस्बरी पाई 5 नहीं आया होगा, क्योंकि 5 यह उक्टूबर से रिलीज हो जाएगा, उसके बाद एक हफ्ते के अ और यह कुछ प्राइजिंग है, तो ज्यादा प्राइज इस बार रखा भी नहीं गया, ठीक ठाक है, ओके रिबोर्ट है, तो यह कंप्लेटली सीन था इनके यहाँ से आप चेक आउट वैक आउट कर सकते हो, पैक्स भी यहाँ से यहाँ से यहाँ में देख सकते हो, अब द दॉलर के नियरबाइ में आ रहा है, 60 डॉलर का वही आप हिसाब लगा सकते हो, पांच हजार के आसपास का आपके बजट में, एक आपको 4GB RAM वला पूरा प्रॉपर PC मिल जाएगा, जिसमें आप बहुत सारे ओपरेटिंग सिस्टम रन कर सकते हो, चीजे चला सकते हो, मुश बहुत अराम से, यह 4GB वाला, 8GB वाला तो और बैतरी नहीं, 8GB वाला वेडियंट के कॉस्टिंग कुछ इसनों, इन्होंने 80 डॉलर के आसपास रखी है, अब देखो, इंडिया में यह प्राइजिंग आते है, शायद थोड़ी बहुत तो बढ़ी जाएगी, क्योंकि यह प 30 डॉलर का अगे आप हिसाब लगाओगे, 7000 के आसपास, तो वही है, इंडिया में आपको 7.5 का इस हिसाब का मिल पाएगा, रेट में, यह कुछ सीन इन्होंने रखा है, प्राइजिंग का, देखो, प्राइजिंग के हिसाब से देखाता है, तो 7 या 6.5 या 5.000 रुपय मे ब्यूटी वाली चीज इसके अंदर करी है, यह चीज इंप्रूफ है पहले से, और 2-3 टाइम सो जैसा इन्होंने दिखाया ही है, पर्फॉर्मेंस अब हो चुकी है, वागि सबसे मजे की चीज क्या लगता है, आप इसके उपर से 4K डिस्प्ले आउटपूट ले सकते हो, तो अगेन यह नॉर्मल PC user शायद ना यूज करें, बढ़ा अगर आप बहुत सारे बड़े-बड़े स्क्रीन पर डिस्प्ले करना तब उसके लिए काफी फायद है, इवन इन्होंने रैम में भी अपने अप्ग्रेड, LPDDR, 4X, मतलब लेटेस्ट वाला सारा सिस्टम बिठ तो अगर आप चाहो तो NVMe SSD डिरेक्टली घुसेड के और फास्ट चला सकते हो, स्टोरेज भी इनों ने फास्ट कर दी, रैम तो करी दी, प्रोसेसर भी अप्ग्रेड कर दिया, टोटल सिस्टम अप्ग्रेड है, साथ ही साथ बाई, इतने सारे यह रहते है, लाइक आपका LAN पोर्ट हो गया, या फिर आपका वो जो USB वाले पोर्ट होते हैं, 3.0 यह सब कुस सपोर्टेड इस बाट दी है, मतला इंप्रूव्मेंट इस बाट टॉप लॉंच करा है, सारे प्रट में, और तब भी काफी लोगो को लगता है, इसमें लोग चलाएंगी, क्या, Raspberry Pi, system ठीक हाडवेर यह लेवल पर पता चल गया, software पर भी इनका काफी जलवा है, ऐसी बात ने, देखो, यहाँ पर Windows का भी की specific, Raspberry Pi वाला वर्जन आता है, आप यकीन करोगे, बिल्कुल मिल जाएगा आपको मार्केट में, Google पर सरच कर सकते हो, तो Windows का भी मिलता है, not just Windows, यहाँ पर आप इस पर चलाई सकते हो, और मजे की बात Android का, Android भी आप यहाँ पर टॉप लॉन चलता है, क्योंकि मैंने आपको Fade OS दिखाया था, Fade OS की website पर आप जाओगे ना, तो वहाँ पर आपको specific, Raspberry Pi हो गया, Orange Pi, इन सब के लिए वर्जन मिलता है, तो not just care, यह Fade OS, आपको दूसरे भी बहुत सारे वर्जन है, Chrome OS का भी शायद कुछ वर्जन है, मेरे को लगता है, ऐसे कुछ-कुछ operating system है, जहां Play Store मिलते हैं, तो वह आले आप आप अराम से इन सब डिवाइसे पर डाल सकते हो, तो Android चल गया, Windows चल गया, और यह भी अपना चल गया Linux, तो mostly सारे चीज़े च चल जाती है, एड़ देन ते कोई PC ठीक है, पर मैंने आपको बता दिया, students के लिए, Linux चलाने के लिए, gaming आप hard नहीं कर सकते हो, बहुत light हो गया, cloud gaming को चलो तब भी आप बहुत धुआधर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, और बागी बहुत maintenance, 5000 यह 6000 में आपको PC मिल कैरी करने में भी असान है, यह सब चीजे भी factor करती है, तो यह कुछ है, तो यह पूरा यह रवरिका सीन है, Raspberry Pi 5 का, रिलीज हो चुका है, October से शायद बाइंग वाइंग का जो भी रहेगा, वो देखते है, बागी चलो, यह completely सीन था, मैं सुझा दो दिन पहले रिलीज हो, थ यहीं चुए भारतवन्दे, मांतर